हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Mohd Aasif और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel pharmacy video Asif. तो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इको Aspirin टैबलेट के बारे में। तो जानेंगे इस video में what is Ecosprin, uses क्या होते हैं, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं एंड video के लास्ट में जानेंगे अगर कोई पर्सन इस टैबलेट का use करता है तो उसको क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो ये सभी इन्फॉर्मेशन आज हम इस video में जानेंगे, तो video को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं इसके कुछ कंटेंट के बारे में। तो इको Aspirin एक ब्रांड नेम होता है और जो इसमें कंटेंट होता है वो होता है Aspirin. Aspirin एक non steroidal anti inflammatory drug class की एक मेडिसिन होती है जिसका use दर्द को कम करने, सूजन को कम करने और बुखार को सही करने के लिए किया जाता है। इसके साथ साथ इस टैबलेट का use heart related disease जैसे chest pain, angina, heart attack की कंडीशन को रोककर उसके इलाज में इस टैबलेट का use किया जाता है। क्योंकि aspirin as a antiplatelet भी काम करती है, इसलिए इस टैबलेट का use heart related disease की प्रिवेंशन और उसके ट्रीटमेंट में किया जाता है। Aspirin टैबलेट ब्लड के क्लॉट को जमने से रोकती है और ब्लड को पतला करती है। और Aspirin टैबलेट का use सिर दर्द, जोड़ों में दर्द, इन सभी कंडीशन में इस टैबलेट का use किया जाता है। क्योंकि aspirin tablet as a non steroidal anti inflammatory भी काम करती है और एज ए एंटी प्लेटलेट भी काम करती है। बात करते हैं इसके कुछ डोजेस के बारे में। तो पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए डॉक्टर उनकी डोज को डिसाइड करते हैं कि उनको कितनी डोज की जरूरत है। तो ये आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि आपको कितनी डोज की जरूरत है। हमें कोई भी मेडिसिन का use अपनी मर्जी से नहीं करना चाहिए क्योंकि इनके बहुत साइड इफेक्ट होते हैं जो कि हमारी बॉडी को अफेक्ट कर सकते हैं। बात करें इसके कुछ साइड इफेक्ट की, तो सीने में जलन हो सकती है, स्टोमक अपसेट हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है एंड नोजिया हो सकती है। एंड बात करते हैं इसके कुछ प्रिवेंशन के बारे में, कुछ सावधानियों के बारे में। तो चिल्ड्रंस में Aspirin टैबलेट का use नहीं करना चाहिए, प्रेग्नेंट वुमेन में नहीं करना चाहिए। अगर किसी पर्सन को अस्थमा की दिक्कत है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, तो उस पर्सन को Aspirin टैबलेट नहीं देनी चाहिए क्योंकि ये अस्थमा में ये टैबलेट अफेक्ट करती है अस्थमेटिक पेशेंट को। और अगर किसी को लिवर डिजीज है, किडनी डिजीज है एंड ब्लीडिंग पेशेंट है और पेप्टिक अल्सर डिसऑर्डर में इस टैबलेट का use नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यही सब थी इन्फॉर्मेशन Aspirin टैबलेट के बारे में। I hope ये video आपको पसंद आई होगी। video पसंद आई तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank.